मित्रों, अब हम लोग आगे बात करने वाले हैं कि M नाम वाले लोगों का साल 2022 कैसा बीतेगा। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके कैरियर के बारे में। दोस्तों, साल 2022 के शुरुआत से ही आपके कैरियर के क्षेत्र में आपके समय का साथ, आपके समय का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। साल 2022 के शुरुआत में जो आपका काम है, जो आपका प्रोफेशन है, तो आपके प्रोफेशन के क्षेत्र में आगे बढ़ने का मौका आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। मित्रों, साल 2022 में आपके कुंडली के सातवें घर में गुरु बृहस्पति का प्रभाव पड़ेगा। गुरु बृहस्पति के प्रभाव के कारण आने वाले समय में आपके जीवन में आपकी तरक्की होगी, आपको आगे बढ़ने का मौका बहुत ज़्यादा मिलेगा। साल 2022 में आपको पैसे कमाने के लिए नए-नए रास्ते मिलेंगे, नए-नए स्रोत खुलेंगे। मित्रों, यदि आप पार्टनरशिप में काम करते हैं तो साल 2022 में आपके उम्मीद के मुताबिक आपको फायदा होगा, जिसके कारण आपका जो पार्टनर है, आपका जो साथी है, वह व्यक्ति भी बहुत ज़्यादा संतुष्ट होगा एवं इसके अलावा आपके कामकाज में आगे बढ़ने का मौका आपको मिलेगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक नौकरी करते हैं, जॉब करते हैं, तो साल 2022 में आपके नौकरी के क्षेत्र में आपके मान सम्मान, आपके प्रतिष्ठा में बहुत ज़्यादा वृद्धि होगा। मित्रों, यदि आप में से कोई भी जातक कारपोरेट के क्षेत्र से जुड़े हैं तो साल 2022 में आपको भी आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। कारपोरेट के क्षेत्र में आपको बहुत ज़्यादा मुनाफा होगा। मित्रों, साल 2022 के उत्तरार्ध में आपके जीवन में कुछ परिवर्तन, कुछ बदलाव होगा। साल के अंत में जो आपके दुश्मन हैं वो आपको परेशान करने का कोई भी मौका नहीं छोड़ेंगे। आप जिस फील्ड में हैं, आपके दुश्मन आपको उस फील्ड में परेशान करने का प्रयास बहुत ज़्यादा करेंगे।
जैसे कि आप में से कुछ लोग नौकरी करते हैं तो उन लोगों को उनके नौकरी के क्षेत्र में परेशानी का सामना करना पड़ेगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक इलेक्ट्रॉनिक्स या हार्डवेयर के क्षेत्र से हैं तो साल 2022 में आपको सफलता के शिखर पर पहुंचने का मौका अवश्य मिलेगा। आप में से जो भी जातक अब तक बेरोजगार हैं तो साल 2022 में आपको नौकरी खोजने का प्रयास करना चाहिए, क्योंकि यदि आप नौकरी खोजने का प्रयास करते हैं तो आपके समय का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। मित्रों, इसके बाद मैं आपसे बात करने वाला हूं कि साल 2022 में आपका पारिवारिक जीवन कैसा होगा। मित्रों, पारिवारिक जीवन के दृष्टिकोण से भी आपका समय सामान्य तौर पे सही रहेगा। साल 2022 में आपके घर के लोगों का साथ, आपके घर के लोगों का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक विवाहित हैं तो साल 2022 में आपका दाम्पत्य जीवन बहुत ज़्यादा मजबूत एवं बेहतर होगा। साल 2022 में गुरु बृहस्पति के सातवें घर में होने के कारण आपका दाम्पत्य जीवन बहुत ज़्यादा रोमांचक एवं बेहतर होगा। आने वाले समय में आपके जीवन साथी का साथ, आपके जीवन साथी का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक अविवाहित हैं, साल 2022 में यदि आप विवाह करना चाहते हैं तो आपके लिए विवाह का योग बन रहा है। मित्रों, साल 2022 में गुरु बृहस्पति एवं भगवान शनि, इन दोनों का संयुक्त प्रभाव आपके कुंडली के तीसरे घर में पड़ेगा, जिसके कारण आपके सामाजिक प्रतिष्ठा में बहुत ज़्यादा वृद्धि होगा। मित्रों, आने वाले समय में ऐसी संभावना है कि आपके घर में किसी नए मेंबर के जुड़ने की संभावना बहुत ज़्यादा है, जिसके कारण आपका पारिवारिक जीवन बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके सेहत की बात करें, आपके स्वास्थ्य की बात करें तो साल 2022 में आपको सेहत संबंधी परेशानी का सामना करना पड़ेगा।
साल 2022 के शुरुआत में यानी कि जनवरी, फरवरी, मार्च एवं अप्रैल के महीने में आपका स्वास्थ्य सामान्य होगा, लेकिन साल 2022 में आपको रक्त संबंधी विकार, वायरल संक्रमण या पाचन संबंधी परेशानी का सामना करना पड़ेगा। मित्रों, आने वाले समय में आप में से कुछ लोगों को लीवर संबंधी परेशानी का सामना भी करना होगा। इसके अलावा साल 2022 में कुछ बड़ी बीमारी या बड़ी चोट लगने की संभावना बहुत ज़्यादा है। तो साल 2022 में अपने सेहत के मामलों में कोई भी लापरवाही करने से आपको बचना चाहिए, क्योंकि आने वाले समय में यदि आप कोई भी लापरवाही करते हैं तो आपको परेशानी का सामना अवश्य करना होगा। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय में किस टोटके को आजमाने के बाद आपका समय बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, टोटका बहुत ही ज़्यादा सामान्य है। साल 2022 में आपको सूर्य उदय से पहले उठना चाहिए एवं उगते सूर्य को आपको जल चढ़ाकर प्रार्थना करनी चाहिए। यदि आप ऐसा कर पाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। तो मित्रों, आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे जय बाबा भैरव कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद। जय सिया राम।